प्रणिवे सरमनिय दर्ष्यनं मन्दहा सरुचिरान नाम्भुजं पूजितं सुरनरोत्तमेरमुदा धर्मनन्दनमहं विचेंतये ओमवतारिने स्रिस्वामिनारायनाय नमो नमहं स्री सहजानन्दाय नीलकंथाय च नमो नमहं स्री गुरुचरन कमले भ्यो नमो नमहं बोलो स्री स्वामिनारायन भगवाननी स्री हरी कुरुच्न महराजनी जै स्री घनस्याम महराजनी जै कथा सांभळनारा बधाज भगतोंने खुब भाव थी जै स्री स्वामिनारायन स्री हरी चरित्रा मुरुच्छागर पूर्चठ्थू तरंग अधार्मू भगवान स्री हरी तावी गामथी में थान पधारे छे आप्रसंग आतरंग मां अपने स्रवण करी सु स्री हरी मोल में चर्ण कर मंडप मध्ये बेठे आय न्रीप मनोरत पूरे सब पीछे न कोई रहाय बिन धारे उत्षव महा स्री हरी इहा कीन बिन धारे उत्षव महा स्री हरी इहा कीन एसो नभयो उत्षव कीहा हरी फिरे इतने दिन भगवान स्री हरी तावी गामना राजा यामना राज महलमा चरणारविंद पाड़ी ने मंडपनी मद्य आवी ने बिराजमान थया आप समझ लेते होन गुजराती आपड़ी आज सागरनी कथानो प्रताप जो दादा इंदी भासी छे वेशे तो साउथ से है लेकिन मंदीर में आये भगवान के दर्शन किये दर्शन करते ही उनके रदई में बड़ा भाव हुआ इतना भाव हुआ आने लगे माला भी करने लगे भगवान को याद भी करने लगे प्रती दिन कथा भी सुनने लगे अस्बंड वाइक दोनों ने भगवान स्वामियारण की मूर्ति रखी है माला भी करते है प्रति दिन कथा भी सुनते है सत्संग के नियम उनका भी पालन करते है यही तो सत्संग है सत मतलब भगवान उनका सत्संग मतलब उनसे जुड़ना कोई भी लेंग्वेज हो कोई भी जाती हो कोई भी प्रदेश हो लेकिन जिसके रदई में सत ऐसे परमात्मा सत ऐसे महात्मा सत ऐसे सास्त्र और सत ऐसा धर्म इनकी ओर लगाव हो जाता है इसी को सत्संग कहते है भगवान स्रीहरी पधारिया आरीते दरबारना बधा मनोरत पूरा करिया कई बाकी न रहियो श्रीहरिये ताविमा अखा भायने घेर अन धार्यो मोट्टों उत्षव करियो स्रीहरिये आतला दिवससाथसंग मा फरिया आवक उत्षव ज्याइं करियो नथी अने पची स्रीहरी ए संतो नी पासे दुकड, सरोधा, आधिक वाजिंत्रो वगडवी ने अतिसे उमंगती सुन्दर किर्तन गान करावियो अधराद सुधी किर्तन भक्ती करावि पची स्रीहरी पोठी गया संतो ध्यान करवाला गया अने जैर अरुणोदय थयो, त्यारे संतो ध्यान माथी उठ्या नारायान हरे आवी धुन मुख्थी करवाला गया धुन साम्बली ने स्रीहरी बेठा थया अने पोतेपन प्रसन मुख्थी धुन बोलवाला गया स्रेहरी संतों ने दरबारो विगेरे भक्तों नो समाज लही तड़ावे स्नान करवा माटे पधारिया तड़ावने काठे जईने उतारो करियो वस्त्र विगेरे एक बाजु मुक्या धोतियानों एक छेडो ओढ़ियो औने जड़नों लोटों भरिने थोड़े दूर सौच विधी करवा गया हमारे सास्त्रों में पवित्रता का बहुत बड़ा महिमा है आज के युग में चारो ओर मट्रियालिजम भहुतिक वाद ही बढ़ रहा है तब लोगों को पता नहीं पवित्रता क्या चीज है पवित्रता मतलब सुद्धी आज कल लोग ब्यक्टरिया से डरते है कहीं भी जाएंगे सेनेटाइजर रखा होता है बार-बार सेनेटाइजर लगाएंगे हाथ को मसलते रहते है पड़ आप प्रक्रिया आपना सास्त्रों मां हज़ारो वर्स जुनी जे स्रीजी महराजे धोतियानों एक छेडो माथे ओढ़ियो जड़नों लोटों भरी ने थोड़े दूर सोच विधी करवा गया सोच विधी एक ले तमें सुद्ध भासामा समझो छो बराबर टोईलेट नी विधी परंतु आपना सास्त्रों मां किटली सरस प्रक्रिया ओँछे आपड़िया परंपर आपड़े भूली गया यहने लिधिज बधा प्रोब्लेम छे अमेरिका विशे कोई अंगरेजी मां सोरी हिंदी मां कवीता लखी छे यहनी एक लाइन एवी छे खाने में काटे धोने में कागज इससे ज़्यादा अमेरिका में कुछ नहीं है खाने में काटे और धोने में कागज सरीर सुद्धी सुँछे स्रीमत सत्संगी जीवन पाचमू प्रक्रण भगवान स्रीहरी ए सोच विधिनु निरूपन करियुछे अत्ती विस्तार थी पुझ्यपात गुरुजी ए घणी वार कथामा बाहर साथे कहियुछे घणा हरी भगतो वारे वारे कहता अमे तो समी अमेरिका मा छिये अमेरिका मा बदू न चाले एना जवाब रूपे गुरुजी ए कहियुछे कि आपड़े अक्सर धम मा जवु होई महराजने राजी करवा होई तो महराजनी आगना प्रमाणे रहवो पड़ से तमें अमेरिका मा गाड़ी फेरवन तमें क्यो मने बेल्ट मारवनों गमतू न थी तो पोलिस सगो थाई खरो अमे कदाग पोलिस तमने माफ करी दे पने अक्सिडेंट थाई तो तमें बचो खरा बेल्ट बांध वो एक खाली काईदो न थी एक काईदा पाचल रिजन छे कई रिजन छे सेफ्टी नो कदाच अक्सिडेंट थाई तो अपन बचवानी सक्यता वधी जाई रोड उपर ट्राफिक लाइट छे तमें स्टॉप साइन जोई रेड सिगनल जोई हो रेड सिगनल देखने के बाद आप रुपते नहीं है वाईलेशन करते है साइद सरकार आपको माप कर देगी पता नहीं चलेगा तो लेकिन अकस्माथ हुआ तो किसी भी रूल्स और रेडूलेशन के पिछे हमारी सेफ्टी समाज की सेफ्टी कुछ न कुछ वजुद होता है आपड़ा सास्त्रों मा पण एवुद छे तमें संतों ने जोया हसे आपड़ा मंडलना संतो गम में त्यारे टोईलेट जाए तेर माथे बांधवानू विदी एवी छे कानूपर जनोई चड़ावानी माथे बांधवानू पावडर पेला मुकी देवानू चादर के वस्त्र पेला मुकी देवानू तोईलेट गया पछी एकपण वस्तुने आपड़े अडी न सक्किये जे कोई वस्तु अडिये छे बद्धी वस्तु अपवित्र थाईजे तोलेट माथी निकलया पची तुरंत 70 वखत पेलातो आध धोवाना आध धोया पची त्रणवार पग धोवाना पची तुरंत स्नान करवानु स्नान करया पची जे रुमाल आपड़े एडवांस मा मुकी दिधो होई ये रुमाल थी आपड़ा सरीर ने चोखु करी रुमाल चेंज करी लिए पच्छी आपड़े पवित्र थया त्यार बाद घरनी नानी मोटी तमाम वस्तुने अडवाने आपड़े लायक थया कहवाई अवे आजे तो दादा अमेरिकाना लोको चोखाई मा माने जे पवित्रता मा नथी मानता सारू देखाई ये मा माने जे सारू होँ जोए मा नथी मानता चोखा येटले सारू देखाऊ अने पवित्रता येटले खरेखर सारू होँ धिमन्त बगत एक वार आयवा के मने क्वेस्चन मने पूछियो संतोना टोइलेट बात्रम उपर ब्लोक छे एमा कोई काम माते धिमन्त बगत अंदर गया हासे साप सुफाय माते मने जोयू मने प्रस्ण पूछियो के स्वामी अमुक टाइल सुपर लाल कलरनी सेलोटेप मारी जे तो टाइल सुपर लाल कलरनी सेलोटेप मारवानू कारण सुँ त्यारे में कहिऊ कि आपडा संतोना नियम प्रमाने टोइलेट गया पची जे रस्तिया आपड़े चाल्या होई ए रस्तो अपवित्र थाई ये रस्तो फरिवार अपने वापणी न सक्के येतली लाल टाइल्स मारी छे ये बदी रेड सिगनल जोन छे टोईलेट गया पच यूस थर्यों येतली डे टाइम मा कोई भूल थी पण ये टाइल्स उपरपग न मुकी दे येतला माटे येतली टाइल्स ये लाल टेपथी कवर करी दिदी छे अतली नानी नानी वातमा संतो सुद्धी राखे छे त्यारे अपियोडा घंस्या महराज येनू खेचान आतलू बदु वधी रही उचे तमें जो महराजनु खेचान, महराजनु तेज, महराजनु आकर्षन अखी दुनिया मा त्यारे गम्मेत यां जहिए जे कोई भगतो क्या आरे ही पण एक पण मंदीर मा दर्शन करवा नथी आएवा ये पण एक वारतों चोक्क सेम कहे कि लोया धमनी मुर्ती जेवी मुर्ती क्या ही नथी सोच विधी जीवन मा जरूरी जे माथे ओढ़वू, जनोई चड़ावी अने सोच विधी करवा जवू दादा एनी पाछल घणू मोटू साइन्टिफिक रीजन जे पण हवे तो क्या लोकोंने साइन्टिफिक के सास्त्रारे मतलब चे बस सारू लागवू जो ये है बेठकनी व्यवस्थै खूर्ची जेविकरी नगी या भारती पद्धती नोती बारती पद्धती प्रमाणे बेशनार एने शरीर मा घणा बदा रोग पण ओचा थता कब जयतना प्रोब्लेम पण ओचा रेता हरणियाना प्रोब्लेम पण ओचा थता आजनो युग केवल ने केवल सारू लागे औने सारू देखाई आमाज मानना रोचे असास्त्रों नी वाद न समझाई तो संतों ने प्रस्न पुछी आपने जिवन केवु जिवु जोईये इसिखी डुनियाने जहे करवोईते भले करे आपने महराजने राजी करवा छे माटे एवु जिवन जिविये चोक्कस आपनने आनंदा आउशे घणा बदारी बक्तों ने आज जहान करवानी स्टोर मा जोब मा बिजनेस मा तमे गया हो गम्मे ते प्रकारना मानसो तमने अडिया होई एब दाने अडिन तमे घरे आवो येमा अनेक प्रकारना मानसो होई वैगनानीग भासामा कहुतो रोगिष्ट मानसो होईbody Infection वाळा होई सास्त्रनी प्रासमा कहुतो गम्मे तेवा अपवित्र मानसो होई इने अडिया पछी आवी घरे पेल्ला आपने स्नान करी औने त्यार पछीत जम्वा बेशो जोईए स्नान करी त्यार पछीत भगवानने आरती करवी जोईए दरेक सत्संगी भक्तोना घरमा आवो टुको काईदो राखवोत जोईए पाच प्रकारनी सुद्धी जरूरी जे आतो बहुन मोटो विशय छे पड़ कथामा प्रसंग निकलो छेले टुकमा वाद करू केटली सुद्धी जरूरी छे दादा? पाच प्रकारनी आम तो सत्संगी जीवनमा स्रिजी महराजे वाद करी सौच बे प्रकारना जे बाहिय सौच और अभ्यंतर सौच एटले बहार नी सुद्धी और अंदर नी सुद्धी बहार से भी पवित्र होना चाहिए और भीतर से भी पवित्र होना चाहिए तब ही हम भगवान की पूजा करने की लाइकात प्राप्त करते हैं तन पवित्र हो, मन प्रसन्द हो तन और मन दोनों जब सुद्ध होते हैं तब ही परमात्मा का संबंद जीव को होता है हमारी सारी साधनाई, सारी उपासनाई, सारी आराधनाई All rituals only हमारी तन और मन की सुद्धी करने के लिए हैं दो तरह की सुद्धी बाहिय सोच अभ्यांतर सोच अभ्यांतर सोच एकले अंदर थी सुद्ध थव। अवे अंदर नी सुद्धी अती अनिवारिय चेन अगरी पण छे। सत्संगी जीवनमा महराजना सब्द छे आभ्यांतर सोच नी सरु आत बाहिय सोच थी थाई। तमें बाहर्ती सुद्ध रेवा मडो, पवित्र रेहवा मडो, क्लीन रेहवा मडो एटले धिरे धिरे करता तमारू अंतह करण एटले रदै पण धिरे धिरे पवित्र थवाला दे। स्रिजी महराजना सिंपल कोंसेप्ट हतो आथी खराब जोवानू बंद करी दो, कांथी खराब सामबलवानू बंद करी दो, तो धिरे धिरे तमारू मन पण खराब विचारवानू बंद करी देशे। मनने खराब विचारोथी दूर करवा माटे पहला बाहारनी इंद्रियो विगेरे ने खोटाने खराब विश्योथी सुद्ध करवी जरूरी जे। आ भगवान स्वामिनायनू पायानो सिद्धान्त जे। संतो पन वारमवार एटला माटे भार मुके जे। बाहिय सुद्धी जे आभ्यांतर सुद्धीनू कारण छे। ए बाहिय सुद्धीना पाँच प्रकार छे। स्थान सुद्धी, आहार सुद्धी, सरीर सुद्धी, वस्त्र सुद्धी, औने धन सुद्धी। स्थान एकले जमीन पवित्र होवी जरूरी जे। तमें नवु घर लो महापुजा करावो। येना थी स्थाननी सुद्धी थाईएचे। तुकमा विशय लवचु वालमिकी रामायन माँ प्रसंग छे। रावण नो वध थाई भगवान राम लक्ष्मनने आदेशापे छे। तुकमा विभीष्मननो राज्याभिषेक करवाजा। अने भलामन करे छे। कि विभीष्मनने गादी उपर बेशार जे। पन रावण नी गादी उपर तु न बेशतो। खवर छेने। लक्ष्मन जी गया। विभीष्मने खुब विननती करी प्रभू आतो रावण नू आसन छे। एक वारत में पवित्र करी दो, एक वारत में बीराजो, एक वारत में बेशी जाओ। खुब विनन्ती करी त्यार लक्समन जी दयाये करी ने रावण नी गादी उपर बेठा साइम्बलो छे आ प्रसंग वालमी की रामायन नो प्रसंग छे लक्समन जी रावण नी गादी उपर बेठा सा empire गाधी ने सुद्य करवा माठे अने पोते क्य वा थे गया विचारों बदली गया बुमों पड़वा लाग्या क्या छे रावन क्या छे राम अत्यार नत्यार पकड़िल लावो मारों आदेश छे विबीशन तो चोंकी गयो क्या कोन बोले छे विचक्षण विभीशण ने खबर पड़ी गई कि लक्षमन जी ना विचार न थी आ गादी उपर बेठाने आ विचार कोना छे गादी ना विचार छे हमारे सास्त्र में स्थान की सुद्धी का बहुत बड़ा महत्व है उत्तर प्रदेश मां एक जेल छे एक जेल ने अंदर एक घटना घटी अखो सत्य प्रसंग गिता प्रेश गोरकपूर से निकलती हुई कल्यान मासिक उसमें सत्य घटना एं प्रतिमास आती है उसमें पूरा का पूरा प्रसंग जेल मा एक दुरघटना घटी त्यार पची केटला वर्षो सुधी येनी परंपरा चाली आखो प्रसंग कारण के स्थान अपवित्र हदू येनी सुद्धी न थई महाभारतनी कथा मा एक प्रसंग आवे छे स्रवन महाता पिताने कावड मा लई तिर्थ यात्रा करावा जाई छे ने कुरुक्षेत्रनी भूमी मा जारे स्रवन आवे छे तेरे ए स्रवन महाता पिताने गम्यतेवा सब्द कहवा लागयो ठाकी गयो महाता पिताने खबर पड़ी गई कि अमारों दिकरों क्यार्याव बोले नहीं आजे बोले छे नक्की कोई अपवित्र भूमीनों ने स्पर्स थयो लागये छे जीवनमा पेल्लू जरूरी छे सुँ स्थान सुद्धी कई दादा कुत्रो पन जमीनों पर बेशे जमीनने साप करे पुछडी थी पची बेशे तो मानसे पन गम्यतिया गम्यतिय रिते बेशू जो ये नमबर वन स्थान सुद्धी नमबर टू घणा बजा प्रसंगो छे उन टुकमा कव चु तमन्यादो नमबर टू आहार सुद्धी उपनी सद येम कहे छे आहार सुद्धो सत्व सुद्धी ही सत्व सुद्धो ध्रुवास्मृती ही उपनी सद येम कहे छे अन्यम यत असितम तत्रेधा भवती आपडे जे अन्य जमिये छिये ये अन्य त्रण भाग मा वेचाईजे बने चे अपनी टुकमान अन्य अन्य नो सुक्स्म भाग जे चे ए सुक्सम भाग आपना सरीर मान बने चे एतले के मनना विचारो बने चे अवे तमे मने कहो होटल नू खवाई बोलो होटल मा बनावनारा कदाच आथमा गलोवस पेरिन बनावता आशे माचे तोपी पेरिन बनावता आशे पना रदयनो भाव सुँ होई बनावा वाळानो भाव चे पैसा कमावानो यतले के पैसा नोज भाव चे यहाँ भगति प्रेम श्रद्धा विश्वास क्या मा रिलेटिव आवे चे प्रेम ठी बनाव यहू कई चे होटलना बिजनेस मेनों बनावे छे मा केवल पैसा माटे बनावे छे औन ए अन्न खावावावाडा मानसोना मन्ना विचार्पन केवा थवा ना आ पैसा नी पाछल पागल बैना छे न बद्धा येनी पाछलनू मुख्य कारण आ छे आहार सुद्धी पिता मह भिष्म कितने बड़े थे गंगा के पुत्र थे गंगा के पानी जेसा निर्मल और पवित्र जीवन था लेकिन आप सब जानते हैं संधी प्रस्ताव के लिए भगवान कृष्ण आये हैं युद्ध का एलान हो चुका युद्ध निर्धारित हो गया बस अब यह निर्धारित करना है कौन किस और रहे के लड़ेगा दुर्योधन को बड़ी चिंता है मामा सकुनी को बताया चिंता एक ही बात की है पांडव को तो मैं युँही मचल दूँगा लेकिन पिताम भिस्म अगर पांडव के पक्स में हो गये तो सारी बाजी चो पाठ हो जाएगी सकुनी ने राष्ता बताया के दुर्योधन कोई गंदामा गंदो अपवित्र मानस ने बोलावी एनी पासे रसोई करावी दादाने जमाडोन पछी तमारे पुछवानुक दादा कोने बाजुरेन तमे लड़वाना इपेला ना पुष्तो करण के दादा तो पांडवना पक्ष्मा जता दुर्योधने कयु तमे आतलो रस्त मने बतायवो तो बिजो रस्त बतावी दो येवो गंदो मानस कयो छे कोण छे जिने सोधीन एनी पासे रसोई बनावु सकुनी मामाय हस्ता हस्ता कयु के भाणा खोटू न लागे तो कव तारा जे वो अपवित्र मानस आक्खा हस्तिना पुर्मा कोई नथी तु जात्य रसोई बनावु दादाने जमाड प्रेमती पिरस जे आने पच्छी जमिली दा पच्छी पुस्च जे के दादा युद्ध थवानू छे तमे कोना पक्षे रेशो दादा तारा पक्षे दिलेशे आहार सुद्धी सुँ एतलो महत्वनवा मुद्धो छे नित्यानन्द स्वामी उमरेठमाहता सास्त्रार्थ चाले त्रोन दिवस्पुरात हाई ब्रहस्पती करता पण जनी बुद्धी विशेश छे नित्यानन्द स्वामी माटे जेता यह पंडितानाम जगति विवदताम देवता चार्य वक्ता चक्रे नित्यम कथाम्यह प्रगट भगवता सन्नी धाने मनोग्याम ब्रहस्पती करता जनी बुद्धी वधारे हाथी आप प्रुथ्विनो कोई विद्वान जने जीती न सके आवी प्रतिभावडा नित्यानन्द स्वामी थाकी गया स्वामे ना प्रतिवादी एवा प्रस्ण पुछे गोपाडन्द स्वामी पासे गया स्वामी स्वामी ने विनंती करी स्वामी आउ सक्यज नथी कईक महराजनी लिला छे आतो स्वामी मने समझातू नथी मारो पराजय थाई येना करता महराजम पराजय छे आमातो ए वातनू मने दूख छे स्वामी उँ जीती नथी सकतो कईक कृपा करो त्यारे गोपालांद स्वामी त्रिकाल दर्सी हता दीव्य रूपे स्वामी जानी लिधू, जोही लिधू, टकोर करी स्वामी तमे जे घरती भिक्सा लावो छने जेना घरती अनाज लावो छने भिक्सा माटे ये घर अपवित्र छे ये अपवित्र घर नी भिक्षात में बंद करी दो, बिजा घर नी भिक्षा चालू करो, महारत भड़ से अने कामपती जसे केनी जरूर छे? आहार सुद्धी क्या नित्यानंद स्वामी, क्या पिताम भिष्म, तो ये बोल एक भिष्मी सदी मा बेठेला आपड़े बधा के वा? प्लास्टिक ना चोखा, डादा प्लास्टिक नी कोभी, विचारत करो, क्या युग जहने बेठो? क्या पवित्रतानी वाद करवी ने क्या आजनो युग? माफ कर जो, पाँच सुद्धी लखी राखो, बहुस आ इंपोर्टन मुद्धो छे माधवानंद सरस्वती जीनू क्यो नामनू पुस्तक एक वार वाचवा जेऊ जे तो यले ट्वक्ते माथे साम आते कपड़ू बांधू? सन्तो आजे पन आपड़ा बद्धा सन्तो तमें जोजो? सास्त्री प्रक्रिया छे आखी एनी पाचर सास्त्री कारणों छे ये बद्धा तमने समझाओ जाओ तमें कपड़ू बांधवा मरसो केंके तमें कपड़ु क्या आजे, हाथ दोता न थी आवर तुम कपड़ु क्या बन्धा उदा दा हमजी यहन तमें आगल तो बोलतो नसी पछे पाच सुद्धी जरूरी जे एक स्थान सुद्धी नमबर टू आहार सुद्धी नमबर थ्री सरीर सुद्धी आपणे स्नान करिये छिए भगवाननु नाम लेता भगवानने संभारी कंगा यमना तिर्थोने याद करी अन्नानी वात नथी सरीर नी सुद्धी जरूरी छे विग्नान पण माने छे कि एक मानस ने कोई चेपी रोक्चे एडस जेवो ए मानस नो रुमाल वापरेलो होई छिक खाधेलो अने तमे वापरोने तो पण तमने एडस थवानी सक्केता जे इन्फेक्षन आतलू बदू स्प्रेड थाई जे विग्नान पण स्विकारे जे तो अप अवित्रप शरीर वाडा केकला बधा मानसो आपने गम्मेत यार अडता होई येना रोग जो आपने आउता होई तो ना विचारो ना आवे आसिद भगत एक वार मने वाद करे दी साथ आठ वरस पेलानी मने याद छे आसिद भगत एक भाईनी साथे बाहर गयेला ये मने मने कयुक स्वामी ये पापी मानस साथे बे दिवस गाडी मा फर्यो मारा विचारो मारा रातना स्वपनावो मारू बद्धु बदली गयु स्वामी बद्धु चेन थयु पाचो ये आएवो संतो नी सान्नी प्रसादी मलती ये त्याक्स्वमी नी बनावेली भाकरी त्रण चार दिवस जेमों ने पच्छी मारा वीचारो पाछा पेला हतायवा थाई गया मनेक देखावा लाग्यू पापी नी बाजुमा बेथों ने खाली आसित बगत करीती बाता सारा संतों ने सारा हरी भगतो अनुभवी सके विवाद छे एतले नंबर वन तमें गम्मेतिया जाओ याद राखो स्थान सुद्धी गम्मेतिया गम्मेतिवी जग्यामा गम्मेतिरी ते बेसी न जाओ नंबर बे आहार सुद्धी गम्मेत्यां गम्मेत्य नहाथनू गम्मेत्यु जमीनलो विचारो पेला पची जमो बराबत अजार वार विचारी ने जमो नंबर त्रोन सरीर सुद्धी स्नानकरी घरमावी पेला स्नानकरीलिये पुजापाट करता पेला राजकोट गुरुकुलना अरी स्वरुप स्वामी यह मनेक सप्त्य घटना कही जे गुरुकुलमा अरणी मन्थन हदू अरणी मन्थन यहा लाकडावमाथी ओटोमेटिक अगनी प्रगड थाई औन एपुल्ट yağ अगनी ध्वारा यँग न थाई अपड़ी सास्त्री प्रक्रिया छे अरणी मन्थन ==== अने एमा येवू छे थोड़ी जवर्मा अगनी प्रगट थे लाकडा माती इच्छे अगनी घसा है येटले आतो साहजिक प्रकरिया छे अरणी मन्थन करी करीने संतो थाकी गया बावडा दुखी गया अगनी प्रगट न थाई परसे वो छुटी गयो अगनी प्रगट थाई तो यगन सरू थाई यगन सरू थाई तो विधिया आगलवदे येजमानों मेहमानों संतो भक्तो बद्धा रह जोवे रान थे गया एक ब्रह्मनिष्ट संत हता मोटा यमने कोई पूच्युक स्वामी आपकेक दयाकरोकेक आ कारण लागे जे यमनों अगनी प्रगट थाई ने उबने पेला मोटा त्रिकालगनानी संत येपन उभा थया अमणानी आ खाटना हरीश्वरु स्वामीये नाम गाम ठाम साथे वाद करी जे उभा थया पोतानी ओरडी आशने गया आक बनकरीन ध्यान करे महराजने प्रारतना करे त्या तो ये रूम्मा तेज थया अगनी देव पोते प्रगट थया अगनी देव साक्सा ये मने एक वाद करी मारे आवू छे ये अगननों अगनी हूं पवित्र छू त्या अरणी मंथन चाले छिने त्या एक व्यक्ति एवू बेठू छे एकलू अपवित्र व्यक्ति एक छे ए व्यक्तिने त्याथी खसेडी दो तो हमणा हूं प्रगट थया कोणे कहियु ? मोटो मान सतो, सिदुद केवाई उहतु ने, कोईक बानू काठी ने, येने त्याथी खसेड़ियो, अने अगरी प्रगड थया. कई सुद्धी ? सरीर सुद्धी जरूरी जे. नमबर 4. वस्त्र सुद्धी. आपणे कपडा पेरिये छे, सिक्षापत्रीमा महराज मिया आगना छे. स्नान करी, धोहला कपडा पेरी, पछी पूजा करवा बेशुवा. बराबर किदुने ? धोहला कपडामा केवू सास्त्रमा लख्यू, जे धोहला कपडा होई, अने पाचा अपवित्र मानसोय अडेला नव होई, एवा वस्त्र एज पवित्र कहवाई. तमें कपडा धोई नाखो, इस्त्री मारीदो, अने गम्मेते गम्मेते वाहते अडीलेई, ये पवित्र कपडा न थी. कपडामा पण, रेस्मी कपडू छे, ये अपवित्र न थाई, एटले लगबग, अरी बगतो, पूजानी धोती साल केवी राखे, रेस्मीज राखे, पाच वर्षे आका घरना बधा कपडा धोवाई, पन पेलू धोत्यो तो धोवाणू, एक रसोयानू अबोट्यो, अने पूजानू धोत्यो, आ अपवित्रमा अपवित्र होईचे दादा घणिवार, आतो रमुज करू, पन केवानू, वस्त्र सुद्धी जरूरी छे, अने पाच मी दन सुद्धी, पैसा, पुज्य गुरु जिये पणा वाद करी छे, संप्रदैनिया सत्य घटना छे, आफ्रीका भाई गयेलो, घणा बधा पैसा कमाईने पाचो इंडिया आवे, बेनने त्या रात रोकाणो, पैसानी पेटी हती, बेननी बुद्धी बगडी, सग्गा बेननी बुद्धी बगडी, पैसा सूं पाप न करावे, सग्गा भाई ने मारी नाख्यो, अरी भक्त हता, सत्संगी परिवाद मिया दुरघटना हमना नी, भाई ने मारी नाख्यो, घर्ना वाडमा दबावी दिधो, बेन बनेविने थयू, कि आपणे आतला बदा पैसातो लिधा, पणानू प्राइस्चित करिए, सुँ प्राइस्चित करिए, आपणे नर्नान देवने रसोयापी देए, संतोने जमाडी देए, गणिवार तमारू आप, पाप छेने, संतोने पन पचे नहीं हाँ, ब्रामचारी थाल लए, नर्नान देवने धरवा जाए, थाल पड़ी जाए, बीजीवार थाल पड़ी जाए, त्रीजीवार थाल पड़ी जाए, अने कहवाये छे, बद्धा संतोना पेटमा फाल पड़ी, गम्मे तेमा, आजे भगवान नी इच्छा लागती न थी थाल जम्मानी, बाकी एकवार बने, कदाच एकवार बने, बहुत है तो बेवार, त्रणवार तो बने ज नहीं, अने ए समय मा, समाधिस जेविस्थिती जम्नियती धनबा फाय हाता, धनबा फाय सुधी समाचार मोकलया, वात करी, बातो दिव्य द्रष्टिवाला हाताय मने जोयली थू, अरे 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 अरे, आ थाल तो नर्नान्देव क्यारे नहीं जम्य, निरास्थे गया, आवो थाल, एक हरी भक्तनु खून करू होए, और इपईसाथी भगवन थाल थो तो यह भगवन जम्य क्यारे, पिलिश्थ्रीने बोलावी, ठपको आयपो, बाईने पुतानी भूल समझानी, खूब यहने पस्चाताप करो पणवेतो शू, कहवानू सु, धन सुद्धी जरूरी छे, बाक्य आपणू दान, आपणी सेवा, आपणी साधना, इबद्धानू मुल धन छे, अप प्रामानिक रिते, अनी तीथी, मेलवेलू धन, एक क्यारे, तमारा मनमा, नितिना विचारो आववा देतू, नथी, अनी तीनू धन केवू छे, सत्संगी जीवन उदाहरणा पेछे, गाईना पोदला जिवू, गाईनो पोदलो जमिनू पर्थी उचो करोने, तो पोदलो तो उचो थाए, पर निचेनी माटिने पर्ण, उचो करे, एविरित्य अनिति थ्यावेलू धन, पोतानो तो विनास करे, पर्ण साथ पेढ़ी सुधी नडेचे, केटली पेढ़ी सुधी? केटली पेढ़ी सुधी? साथ पेढ़ी सुधी. सरस्त्वात आवी, स्रीजी महराच स्नान करवाच गय पधार्या छे, सौच विधी करवाच जयर्या छे, माथे वस्त्र बांधियू, लोटोलई महराच दूर सुधी जाई छे, आपणी सौच विधी, आपणा सास्त्रणी परंपरा प्रमाणेनी, एमाँ पांच वस्तुनु ध्यान रोज राखिया अपणे, फरिवार बोलूचु, स्थान सुध्धि, आहार सुध्धि, सरीर सुध्धि, वस्त्र सुध्धि, अने धन सुध्धि, वचना मृत्मा महराजे उल्यक करयो, देव जेव थाई, तेरे देव सिवाने अंगिकार करेजे, देवो भुत्वा देवम यजेद, आपने भगवान जेटला पवित्र बनीशू, प्यारे अपणी प्रार्थना, पूजा, भगवान, स्विकार करेजे, स्रीजी महराजे, आविलिते, सौच विधी करवानी सरुवात करी, सौच जयने आविया, वरणी आध्धोडाविया, उम्मभै सुंदर ताजूने कोमल बावरणू दातन लाविया, महराजे मुक्सुद्धी करी, स्रीहरी साथे जे संतोने दरबारों विगेरे हता, ते बधाये पन त्यां स्नान करियू, स्रीहरी नाहिने तड़ावना जलमा थी बहार निकलिया, पने रुमाल्थी शरीर कोरू करियू, पछी जरियानी सुंदर सुर्वाल पहर्यो, जिनी विविधरंगवाली नाडी लांबी हती, सुंदर्श्या में रमणी जरियानी जामो पहर्यो, देव रुष्योना अधिपती श्रीहरीय मस्तक उपर अजोड जरियानी पाग बाल्दी। भिखु दादा एक वाद करू, आपड़ा पुज्य गुरुजी पासे, स्रीजी महरादनी सुर्वालनी नाडी छे, कि जिन्गी भुलाई ने, येवी जोर्दार वायो ने, जेनी विवीद रंगवाली नाडी लांबी हती, येवीज नाडी, आ सब्दायोन मने तरती देखाव लाई ग्यो, गुरुजी ये वर्षोपेला दर्शन करावेला ने, अबधी वस्तु लोयामा, पुज्यपात गुरुजी, ये मंदिर नो निचे नो भागछेन त्या पदरावाना छे, सुन्दर श्यामे रमणी जरियानी जामो पहर्यो, देवरुशियोना अधिपती, स्रीहरीये मस्तकुपर अजोड जरियानी पागबांधी, मुक्तानंद स्वामी सुन्दर केसरवालू चंदनलैने आविया, तिना थी ललाटमा तिलक करियो, ब्रह्मानंद स्वामी ये तिलकना मध्यमा कुंकुमनो, सुन्दर चांदलो करियो, ते समये स्रीहरी मरक मरक हस्ता हता, श्रीहरीए ब्रह्मानंदी स्वामी ने कहिए, पुजा करवा मा तमने हेत बहुँ छे, चांदलो करवा घणू चाहो छो, पन तमने चांदलो करता तो आवर तू नथी मुक्तानंद स्वामी तिलक करवामा घणा चतूर छे संतो मा तेमना जेवा बिजा कोई संत एतला चतूर नथी तिलक करता तो एक मुक्तानंद स्वामी ने जावडे छे संतो नु घडतर जुओ स्रिजी महारजी केवू केरू भगवान स्वामेणना साधुना कपड आखी दुनिया ने गमे हाँ नहीं दादा भगवान स्वामेणना साधुनी पाघ आखी दुनिया ने गमे भगवान स्वामेणना साधुनो तिलक ने चानलो आखी दुनिया ने कमे अब अध्धी वस्तु श्रिजी महाराज अक्सरधाम माती लईने आवियाजे तमे बदा भक्त पण आग्रह राखो तिलक चानलो कपालमा सरस्मजानो हो जोई हां सामेवड़ाम जोवेने तेने तिलक चानलो ज्याद रही जाई महाराजे मुक्तानन्द स्वमीनी रितने वखाणी आपणे बदा मुक्तानन्दी परंपराना छिये आपणा आधिगुरु मुक्तानन्द स्वमीनु पुस्तक अंग्रेजी मा अती सुन्दर आपणे हमना प्रकासित करू छे तमने बद्धाने मारी विननती तमे घरमा वसाव जो अंग्रेजीनु ए पुस्तक क्यारेक आखु ए कथामा तमने बताविस मुक्तानन स्वमिनु जीवन केटलू दिव्य अंग्रेजीमा लिधू छेमा पत्यार सुधी मुक्तानन स्वमेनु अंग्रेजीमा जीवन पेल्लीवार पबलिस्थ थयुँझे पुज्यपाद गुरुजीनी अम्रुत कणिकावो कथावार्तमा जे वातो करी होई एमाथी विनेला मोतियो ये कल्यान कणिका नामनु पुस्तक जे जे भक्तो वाचे छे एटला बदा राजी थाई छे तमने बदाने पण विननतिये कल्यान कणिका नामनु गुरुजीनी अम्रुत वाणेनु पुस्तक घरमा वसाव जो अपड़ा लुयाधम परिवार्द्वारा एवा सुन्दर मजाना साहित्यों ववे सरजन थे रहेऊ छे अपड़ा संतो अपार दाखडो करे छे सद्गुरु मुक्तानंद स्वमिनु पुस्तक एमा मुक्तानंद स्वमिना केटला महान कारियो हता केटला दिव्य एस्वरियो हता केवा सुन्दर मजाना प्रसंगो हता खूब सुन्दर रितेनी छनावट करवा मावी छे स्वमिना अदभूत स्वमिनु जिवन तो सद्गुरुन नो सागर हतु महराजी आविरित्य ब्रह्मान स्वमिने टकोर करी आपनों समय ओचो पड़े छे बाकी आ कथाबू लांबी छे श्रीहरी नाही ने तावी गम्मा आविया तेवक्ते सुर्योदे थाई चुक्यो हतो श्रीहरी ये बधी सवारी ने बोलावी सहु दर्बारो घड़ेश्वार थाई ने तिया आवी गया अस्व माटेना जरीमाई साज सनगार श्रीहरी ये दर्बारो ने आपिया कारण के एक वात वाचो चुछू सिधा बेशन बदा सावधान सुन्ने लायक है कारण के मेतमने कयो हतू कथामा कारण के परंतु सब्दा वेटले सिधा बेशन जवाद असव माटेना जरीमाई साज सनगार श्रीहरी ये दरबारो ने आपिय दी दा गोड़न आयपा कारण के सेवकनी खामीनी लाज दनी ने आवे जे तेथी श्रीहरी आवो विवेक राखता सुन राखता आशित बगत सुन राखता विवेक श्री हरी पोता पासे जेवो पोसाक होई तेवो दरबारों ने पन आपता कारण के सेवक नी खामी बराबर तेनी लाज धनी ने लागे जे दिकरो भिखारी होई ने तो दिकरा नी आबुरू न जाई नाम कोनू बगडे बापनू बगडे यह सेवक भिखारी होई ने तो लाज सेवक नी न जाई कोनी जाई स्वामी नी जाई भगवान स्री हरी नुआ बव अधभूत चिन्तन हतू तमे कोई कंपनी चलावता हासो तमारी नीचे एक के बेमान सो काम करता हासे क्यारेक क्यारेक आपनने दुख थाई जाई हाँ स्वामी एचे सेवक नू पोशन करे पड़ यूग मावे स्वामी नू लक्षन बदली गयू जे मानसनू सोसन करे स्वामी बनेवू थे गयू खरेखराव उचे लुकोना कडवा अनू भूव में एतला बदा सामबला चेने देशमाने विदेशमा आपड़ा देशी मानसो अमेरिका मा कोई देशी मानसाइवो हो एने मोटिल मा राखे श्टोर मा राखे पचि येनू एतलू बदू सोसन करता होई काम त्रण घणू करावे घर्णो घर्णो करी एने पासे घर्णू काम करावे जोब सिवाईनू काम करावी ले बार जवानू एपन काम करावी ले अने पगार येतलो नेतलो सो आ तमारू स्वामी पणू बराबर कहवाई कहवाई दादा एक अपड़ा हरी भक्त मोटिल मा काम करे लगबग साड़ा साथ वरस्ती काम करे बे मनस मजूरी करे काम नक्की करू तो येना करता एक्स्ट्रा काम अठवाड येमा चार वखत होई बे चार पाँच कल्लाक होई तो कहीदे भईतु आटलू करी दे जने आजे आ वदी चादरो धुआ नाक जिने आट आरो आटलू काम कर ओन चेपन करी दे जने क्यारे कैक नां होई तो क्ये डेस पर कोई बे सिज़ा जो ने घरनु मानिया हारी भक्त काम करता रिया एने बेथी त्रणवार रिविननती करी के हवे अमारा दिकरावपन कोलेज मा आयवा छे मुटा थया छे का तमें अमारू काम ओछू करी दो तमें बे माती एक ज़े बीजीजीगे जोब करी शक्के केन कामरों पगारवधारी दो तमें अमारा घर जे और तमनी इस तम्मारी साथी में घर जे ओ संबंद्राइके ओचे तमें क्याम पगारवधारवन वाद करो जो अल्याबए संबंद्री वात मती आप प्यक्टिकल वात छे बोलो खाली बोलवा थी घर जेव उठाई दागा ज्यारे वात निकले एवी मिठी-मिठी वातों करी अने कि आपने घर जेव उठ्छे ने तमार तकलिफोय कई देवनु मने पगार्व धर्वनी क्या वात करवा बदू तमार उठ्छे ने आम पिला नाना छोकरा ने फोसलाएं फोसलावी नाखे तमे साचा स्वामी त्यारेज बनो छो रती बीन राज, रती बीन पाट, रती बीन छत्र नहीं एक टेको रती बीन साधू, रती बीन संत, रती बीन जोगन हो ये जतीको स्वामी बनवाने कोण लायक छे सेवक नुँ पोषण करी सके ते, सेवक ने समझी सके ते, जिमा भारतनी परंपरा मा एक सोशन बौव सामान्य थाई गयो जे, माप कर जो आमेरिकन मानस होई नहीं? एनी कमपनी मा काम करता और आनर अरी भग्तो नुँ लगभग, सुचन यू हो एक स्वामिय अमारे कमपनी नो ओनर बहुज सारो जे, काम पन मापे होई, सेलरी पन सारो होई, पट इंडियन कमपनी मा अपड़ा हारी बक्तो जे कोई जोब करेचे, केतला हारी बक्तो निमें केतली फरियादो सामढलेचे बोलवामा घर जेवू, अने व्यहवारमा नरक जेवू सोसाण, डिसोनेस्टी, शिक्सापत्रिमा लख्यू तमें जेने पासे जे काम करावता जेतला पैसा नत्किक कर्या होई एतला कामना वळतरमा एतला पैसा आपी देवा अपड़े त्या आखा देशनी स्थितिबू नबली अपने देखाई आपड़े सत्संगी छिये, भगवानना भग्त छिये, तमारी मोटेलोमा, तमारा बिजनेसोमा, तमारा स्टोरमा आवा प्रसंगों बनता होई, आ स्रिजी महराजनी वाद याद राख जो आपड़ा थी क्याईं डिस ओनेस्टी आपड़ा मानस जोड़े पन नव थाई, इनि तकेदारी राख जो, बाके आपड़ी उपर जोनारा महराज छे, घणिवार कामकांदनार नरू मानस पन कामचोरी करतो होई, यह उन थी करतो एक पक्स्नों जवाग छे, कामचोरी करतो हो आपड़े ने छुटों मुकी देवानू बराब, पन आपड़े राख्यो छे, एनो उप्योग अने दूरूप्योग बन्ने करिये छे, अने पूरू वल्तर आपता नथी, तो पछी, कदाच आ लोक मा तो पिलो नानो मानस आपड़ी सामें सूंक करवानू, पन ठाकोर जेन अमारा दरबारो अरी बक्तो यमनम होई साओ, एक्यम सोभे, अमारी सोभा मा येनी सोभा न थी, येनी सोभा मा अमारी सोभा छे, भगवान स्वामिलानी उदारता अने भगवान स्वामिलानी सत्य निष्ठता न या दर्शन थाईज, के ना पुझ्येपात गुरुजी धर परणा परणा होई, उपवास होई, गम्मे त्यार में संतो विच्रण मा होई ने, उपवास होई गुरुजी थाक्या होई, पोडवा जता में संतो होई, अमने के संतो तमें जमीलो, अमने के गुरुजी नहीं अत्यार भू मोडू थे, नहीं जमीलो, संतो ने थाक लागियो શામેથી પીરસવાવે પોતે ભુખ્યા છે જતા બિજાના ભુખની ચિનીતા કરેચે આ સાચા સંતુજે आ भगवान स्वामेर ना साचा साथूचे पोतानी नहीं बिजानी चिन्ता करें नाजनो मानस बिजानी नहीं केवल पोतानी चिन्ता श्रीहरी अस्वव पर सवार्थ हया चोपदार छडी पुकरवा लाग्या दंकाने नोबत जितला वागवा जोए ते बधा ते समय वागवा लाग्या श्रीहरी ना सिरूपर छत्र राख्यो हतू बनने बाजोए चामर ढळता हता आ प्रमाने श्रीहरी ज्यारे बजारे निकलिया तेरे हज्जारोनी संख्यामा लुको दर्शन करवा दोडी आविया श्रीहरी ये दर्बा रखा भाईने पन साथे लिता तेती तेवोपन उमंग थी सवारी साथे आविया श्रीहरी ने सहुं पाचेक कोस चालिया हसे तेया मेथानना पुञजाबाए, काकाबाए, अजापटेल विगेरे हरी भक्त सामे मलिया ज्यारे ते सहुं ये श्रीहरी ने दूर्थी देख्या अस्ववपर्थी उतरी गया पग माथी पगरखा काधी नाखीने श्रीहरी ने दंडवत प्रणाम करवा लागिया ज्यारे श्रीहरी न जिकाविया तेयारे तेहरी भक्तोय दर्शन करिया अने मनमा घणू आनंद थयो सहुं ये श्रीहरी ना चरणकमलने पोताना मस्तके तथा चाती माली था स्रीहरिये सहुने पुछियू तमे कई रिते जानियू अमे आविये छिये के जेती तमे अहिसुदी सामाविया अमे तो गईकाले तमारे गाम आववाना हता पन आ दरबार अखा भाये अमने वच्चे रोकी राखिया त्यारे पुण्जा भाये कहियू अखा भाये अमारा हित्येच्चु छे अमारा मित्र छे दुनियानों एवो विहवार छे जे हित्येच्चु होईने ए सुखमा आने दुखमा भाग पड़ावे आजे पन आप आवसो इवे आसा नहती, हित्येच्चु क्यारे आववा नदे, हित्येच्चुनू बंदन द्रढ होई छे, आज आपने आववा दिधा, ये पन महराज गणू सारू थयू येम कही पुझा भाई, विगेरे सहु संत्पने पगे लाग्या, पची सव घोडे स्वार थया, अती आनंद उल्लास ने लिधे, तेमने आखोमा हर्सना आसु भरायाव्या, अजा पटेले साथे एक आवेला चालाक मानस ने कहियू, तमें जल्दी दोडते घोडे मेथान जा विक्रमसंवत अधार्सो बासायट भादरवासुदी दस्तमनी तिथिये स्रीहरी मेथान पधारिया, तेमा प्रथम स्रीहरी तलावे गया, अस्वने पाणी पाईने किनारे आविया, तेम रुक्षोनी छाया घणी सुंदर हती, तेमा थोड़ी वार अस्वा उपर्धी नि आजोई, शास्त्रमा निती सास्त्रमा लख्यू, बद्धा धीरे चालतेन बो उत्तावण आपणे आगल निकली जीन, आपणो वड़ पाडवा माटे, ये पन खोटू छे, मुरुखामीनू लक्षन छे, अने बद्धा स्पीड माँ चालतेन आपणे आपणे अलग थी, त पास्त्रतों जीवनमा सिखवा जेवो जे, डगले ने पगले महरादनी वातों मा सिखवा माले जे, संतो नी रहाजोई, संतो आविगया, जीवबाने राजबाईनो संग जे पाछलतों तो ते पन आविगयो, स्रीरे पेंडानू टिमन करियो, थोड़ो मिठु नाखीने प बदा उतावडा दोडी दोडी ने गाम बहार आविया, सहुना आथमा स्रीफड हता, स्रीहरी ने आगल भेत मुक्या, तेनो नाना परवज्यो ढगलो थयो, जालावड मा सत्चंग घणा गामों मा छे, बन बे गामनो सत्चंग सिर मोड छे, एक अलवद औने बिजु मेथा जालावडी सत्चंग आजे पन वखनाई हाँ, समय पूरो थैजे सुंकरिया दादा, बाकि बेचार द्रिष्टांद आपत तम्ये, सम्चन बापा विगेरे मोटा मोटा मुक्तु नू जालावड मा पुस्कल वीच्रन, मोली पंथक आखो, औरे ब्रह्मानन स्वमे पानी प जालावड है चे, अबहूरो गम्मे ते आउनन सत्शंग हो युपने पाया माँकोंचे, सत्री भग्तू, पुन्जाजी ना बेन जीजीबा वज्रना किल्ला जेवा सत्वंग हतो, धर्म पाळवा मांतो वज्रना किल्ला जेवा मक्कम हता, अधर्मी ने आशुरी लोको तो त्याने चड़ी चोट भगाडी मुख्या हाता गामनी बधी बायोने तेमने तयार करीने गामनी बहर लईने आविया आत्मा मोती थी भरेला थालाता मुक्ती मंगलमे किर्तन गाता हाता ते पोतानी साथे पुसकल गुलाल लाविया हाता धर्मपुत्र स्रीहरी पधारिया छे, केटले तेमना दर्शन करिये, तेमने अपार आनंद थयो, बधीहरी भक्त बाईयो, स्रीहरी नी पासे आवी, थालमा भरेला मोती थी, स्रीहरी ने वधाविया, ते पछी, बधी भक्त बाईयो, स्रीहरी ना चरणोमा नमी पड़ी, स्र कही सक्या नहीं, इती श्री सहजानन्द स्वामी सिष्य, सिध्धानन्द मुनी विरिचीत, स्री हरी चरित्रामृत सागर्ण, सस्ट पूर्मा, श्री हरी ताविथी मेथान पधार्या, और हरी भग्तोय सामयू कर्यू, ये नामे अधारमो तरंग समाप्त थयो. बोलो घनस्या महराजने जै बदा भक्तों ने जणावानू आसनी वारे